Class eleventh की मिसलिनियस एग्जांपल्स देख रहे हैं और जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये probability. एग्जाम्पल फोर्टीन में है, on her vacation Veena visit four city. Vacation में Veena ji A B C D ऐसे चार सिटीज में रैंडम ऑर्डर। probability क्या है कि वो ए बी से पहले जाए, ए बी से पहले और बी सी से पहले, ऐसी ए पहले और बी आखिर में, और ए पहले, ये ये पहले भी हो सकता है और दूसरा भी हो सकता है, और ए तब जब बी उसके जस्ट बाद हो, यानी ए जस्ट बिफोर बी। तो अब देखिएगा कि ये ए बी सी डी आपके पास कितने हैं, कितने पॉसिबिलिटी है, चार। तो कुल मिला के जो अरेंजमेंट हो सकते हैं उन इस सिटी के, वो हो सकते हैं फैक्टोरियल फोर, है ना। किसी भी इसके अगर हम कॉम्बिनेशन बनाएं तो हमारे हो सकते हैं फैक्टोरियल फोर। तो अरेंजमेंट, बेसिकली अरेंजमेंट की बात कर रहा हूं मैं, जो ऑर्डरिंग है। तो ए बी सी डी है फैक्टोरियल फोर, यानी कि ट्वेंटी फैक्टोरियल चार मतलब ट्वेंटी फोर। ये आपके नंबर ऑफ जो सैंपल स्पेस में एलिमेंट हो गया वो हो गए चौबीस, जो एलिमेंट्री एलिमेंट बनेंगे। अब जो नंबर ऑफ एलिमेंट है इस सैंपल स्पेस में चौबीस है और इन सब की पॉसिबिलिटी इक्वली लाइकली होगी। तो कैसे बनेगा ये देखिए, सब A B C D A B D C. अब आप इसको बनाने का तरीका यह है कि ए शुरुआत करिए, ए सब जगह रख दीजिए, फिर ये बी सी डी के कॉम्बिनेशन बना दीजिए, B D C B C D, तीन के तो बना सकते हैं आराम से, चार में थोड़ी दिक्कत हो सकती है। ए करिए, फिर बी स्टार्टिंग में लिखिए, ऐसी बाकी कॉम्बिनेशन ये जो जो भी है आपके ए सी डी के जो भी कॉम्बिनेशन बन सकते हैं वो लिख दीजिए, फिर सी फिर डी, इस तरीके से आप सारे कॉम्बिनेशन बना दीजिए, चौबीस कॉम्बिनेशन आपके पास है। अब देखिए ए बिफोर बी ढूंढिए, इसमें ए बिफोर बी तो कौन सा है ये एक, ऐसे आपको ढूंढना है A B A before B, ऐसे आप यहाँ पर ढूंढिए ए बिफोर बी कौन सा है यहाँ पर, ऐसे आपको एक एक करके सर्च करना है इसमें। तो बस इसको बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि आगे के जो आंसर आगे आने वाले हैं वो सब इस, इसका उसका दारोमदार सब इसी पे है। तो अब देखिएगा कि अभी हमने दो ढूंढे, ओके, ए बिफोर बी, लेकिन अब बात यह है कि ए बिफोर बी में ये नहीं कहा गया कि ए जस्ट बिफोर बी, ये देखिए ए बिफोर बी है ना ये, लेकिन ए जस्ट बिफोर बी ये पांचवा क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, तो हम ए बिफोर बी करेंगे। ए बिफोर बी का मतलब ये है कि ए बस बी से पहले आना चाहिए। देखिए यहाँ पर भी ए बी से पहले, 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 तो ये सब कुल मिला के जो कॉम्बिनेशन बनेंगे कुल मिला के बारह, और जो जो हमारे पास फेवरेबल फेवरेबल आपके जो एलिमेंट्स है वो है आपके बारह। इसी तरीके से आपके जो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो है चौबीस, यानी कुल मिला के कितना आ गया, आधा, हाफ आ गया आपका बेसिकली। अगला वाला जो आपका आता है इसमें है कि आपका वीना ए पे जाए बी से पहले और बी आई सी से पहले, तो वो सारे कॉम्बिनेशन देखने हैं आप इसमें, जब ए बी से पहले आ रहा है बी सी से पहले आ रहा है, ए बी से पहले बी सी से पहले, ए बी से पहले बी सी से पहले, ए बी से पहले बी सी से पहले, तो ये हमारे पास चार ही वैल्यू मिल रही है, कुल मिला के चार, और फेवरेबल केस है जो आपका फैक्टोरियल आपने फोर से निकाला वो है चौबीस, तो चार बटे चौबीस that is one by six. इसी तरीके से आपका जो अगला सवाल है वो है फाइंड the probability, एक ऐसी probability बतानी है that when a hand of seven cards is drawn from a well shuffled deck of fifty two cards. जब आप सात कार्ड निकालें तो उसमें सारे किंग्स हो, तीन किंग्स हो, कम से कम तीन किंग हो, तो जितने पॉसिबल आपके हो सकते हैं, देखिए बावन कार्ड है आपके पास कुल, उसमें से उन्होंने कहा कि आप सात निकालिए, तो ये तो हम देख चुके हैं कि अभी ये जब हमने मेन वुमेन वाला भी किया था, तो सी सेवन कॉम्बिनेशन जितने भी पॉसिबल हैंड्स हो सकते हैं उसमें फिफ्टी टू सी सेवन ये कॉम्बिनेशन बनेगा। ऑल किंग्स, ध्यान दीजिएगा ऑल किंग्स, सबसे पहले यह है it contain all kings, right. पहला तो यह है कि सारे किंग आएंगे तो आपको सात निकालने हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात। अब इन्होंने कह दिया कि तीन तो आप, ये चार तो आपके किंग्स होंगे, तो चार ही किंग है, चार चार ही किंग कुल मिला के होते हैं, उस चारों के चारों सिलेक्ट करने हैं तो फोर सी फोर। बाकी जो तीन है वो आप कहां से सिलेक्ट करेंगे? बावन में से चार तो आपने ले लिए, बावन में से चार हटा दिए, फिफ्टी टू में फोर हटा दीजिए, वो तो आपने एज ए किंग ले लिए, कुल मिला के बाकी कितने बचे, फोर्टी एट बचे। फोर्टी एट में से आपको तीन ही चूज करने हैं, तो forty eight into forty eight C three, ये आपका कॉम्बिनेशन हो जाएगा, राइट। तो बेसिकली क्या हुआ, ये वाला term four C four into forty eight C three divided by fifty two C four C seven, ये आपका आ जाएगा कि a hand will have how many key kings, four kings. अगला है तीन किंग, तीन किंग निकालने हैं आपको, तो इसमें बिल्कुल सेम इसी तरीके से करेंगे। आपको अब क्या करना है, चार किंग में से तीन चूज कर लेने, तीन किंग तीन किंग चूज करेंगे तो चार नॉन किंग होंगे। अब चार नॉन किंग कहां से चूज करेंगे, अड़तालीस बचे ना, मतलब चार तो किंग्स हो गए, बाकी नॉन किंग होने चाहिए, तो अड़तालीस नॉन किंग है, चार तो किंग हो गए, तो वो चार आप यहाँ आप जरूर आपके दिमाग में आ रहा होगा, तो ये जब यहाँ से तीन चूज किए तो यहाँ उनचास क्यों नहीं है, इसलिए क्योंकि चार किंग में से तो एक ही सिलेक्ट, तीन सिलेक्ट कर लिए, लेकिन अगले जो है उसमें से किंग होना ही नहीं चाहिए, तो अड़तालीस ही तो बचे कार्ड, उसमें से चार सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये ऊपर का कॉम्बिनेशन, ये नीचे का कॉम्बिनेशन, दोनों को सॉल्व करेंगे nine by one five four seven. अगला आएगा एटलीस्ट तीन किंग, कम से कम तीन किंग होने चाहिए। एटलीस्ट तीन किंग का मतलब ये है कि तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, इससे ज्यादा तो हो नहीं सकते। तो तीन होंगे या चार होंगे, तो तीन की probability और चार की probability दोनों को ऐड कर लीजिए। ये हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, नाइन ये nine by one five four seven, और ये आपका ऑलरेडी हो चुका है one by one one by seven seven three five, इनको ऐड करिए forty six by seventy seven thirty five आएगा आपका।
अगला सवाल है ए और बी और सी, ये आपके तीन इवेंट है किसी रैंडम एक्सपेरिमेंट के साथ है, जिसमें P A union B union C इस तरीके से P A plus P B plus P C minus P A intersection B minus P A intersection C minus P B intersection C और P A intersection B intersection C. अब आप देखिए कि जो ई है इसको आप मानिए अभी लेके बी यूनियन सी है ना, तो ये P A union B union C क्या हो जाएगा, इसको हमने ई मान लिया, तो ये होगा पी ए यूनियन ई। अब हमारे पास ये फॉर्मूला तो पता ही है, P A plus P E minus P A intersection E. तो इसमें P E basically P E अगर हम निकालें ये वाला ये वाला, तो क्या करेंगे, पी ई इसको ले रहे हैं हम, पी ई हो जाएगा पी बी यूनियन सी यानी कि P B plus P C minus P B intersection C, right, ये दोनों मिल गया। अब हम जानते हैं कि ए इंटरसेक्शन ई, ई को हमने क्या माना है बी यूनियन सी, तो A intersection B union C क्या होगा, हम डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टी लगा देते हैं, ए इंटरसेक्शन बी और इंटरसेक्शन सी, तो A intersection B union intersection C, okay. तो पी ए इंटरसेक्शन ई क्या मिल गया इस जगह पे, इस ये जो यहाँ वाला जो टर्म था इस वाले टर्म में, ये वाले में अब हम ये रख देंगे, ये जो हमने निकाला अभी ये वाला टर्म लिख देंगे। अब जरा इसको खोलिए जरा इसको, क्योंकि जैसे आप ये खोलेंगे, अब इसको हमने कंबाइन भी कर दिया, तो ये जो दो और तीन ये वाला एक टर्म मिल गया हमें, और जो तीसरा वाला मिला था इसके पहले, दूसरा और तीसरा, ये वाला जो टर्म मिला था ये वाला एक और दो, अब ये जाके पहले वाले में रख दीजिए इस वाले टर्म में, तो हमारे पास क्या आएगा, P A union B union C is P A plus P B plus P C minus इन तीनों का intersection plus P A intersection B intersection C, ऐसे होगा। अब एक रिले रेस हुई, पांच टीमें हैं A B C D E, probability क्या है कि ए बी सी पहला, दूसरा और तीसरा है, पांच टीमें हैं, पांचों में से फर्स्ट से लेकर फिफ्थ पोजीशन आएगी। ए बी सी किस में आने चाहिए, फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन में। इसी तरीके से हमारे पास अगला सवाल है, what is the probability कि ए बी सी, पहले तो ये फर्स्ट थ्री टू फिनिश किसी भी ऑर्डर में हो सकते हैं, अब यहाँ पर कोई ऑर्डर नहीं दिया, पहले वाले सवाल में दिया है कि A B C first second third ही आने चाहिए, ये फर्स्ट ये सेकंड ये थर्ड, यहाँ पर ऑर्डर नहीं दिया। ओके, ये मानना है कि इक्वली लाइकली है इनकी फिनिशिंग ऑर्डर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका सैंपल स्पेस जरा ढूंढिए, है ना, जितनी भी ऑर्डर्स हो सकते हैं। तो हमारे पास क्या होगा कि हमारे पास पांच कुल मिला के टीम है, तीन ही फर्स्ट सेकंड थर्ड आ सकती है, तो P three five P three, ये हम क्या कर रहे हैं कि इसका आप ऑर्डर देख रहे हैं, जब भी ऑर्डर वगैरह की बात आती है तो पी लेते हैं, सी नहीं लेते लेते फिर, तो फाइव पी थ्री, तो ये हो जाएगा factorial five by factorial five minus three, है ना, एन पी आर होता है factorial n by factorial n minus r, ये आपका साठ सैंपल पॉइंट्स आ गए, है ना, हर एक की, क्योंकि इक्वली लाइकली बता रहे हैं, तो हर एक की probability आपकी one by sixty sample elements की। अब ए बी सी आपकी फर्स्ट सेकंड और थर्ड आना चाहिए, तो केवल ए की तो पॉसिबिलिटी हो सकती है ए बी सी की, ए ऐसा हो सकता है A B C first second आए, तो पॉसिबिलिटी तो यही है कि एक ही पॉसिबिलिटी हो सकती है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड आए, अगर कुछ और करेंगे तो चेंज हो जाएगी। तो जो probability है इसकी एक इसकी हो गई, सैंपल स्पेस हो गई आपकी साठ, तो वन बाय सिक्सटी इसका उत्तर हो गया। ओके, इसी तरीके से A B C are the first three finishers, A B C जो होंगे फर्स्ट सेकंड थर्ड में किसी में भी आ सकते हैं। तो अब जो है ए बी सी की कितने कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, ए बी सी का बी ए सी बन सकता है, ऐसे करके करके बनाएंगे आप तो आप जानते हैं इसको हम फैक्टोरियल थ्री से डायरेक्ट निकाल देते हैं। फैक्टोरियल थ्री कॉम्बिनेशन है, ये कितने अरेंजमेंट बन सकते हैं, बेसिकली छह कॉम्बिनेशन बनेंगे इसके, है ना। और सैंपल पॉइंट्स कुल मिला के साठ है, factorial three A B C की कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, तो साठ बटे साठ यानी कि एक बटे दस। तो अब हम समराइज करते हैं। सबसे पहली चीज यह है कि हमने एक्सियोमेटिक अप्रोच देखी, जो हमने देखा था साहब जिन्होंने एक बेहतरीन किताब लिखी, वहां से हमने एक्सट्रैक्ट निकाले। और जो मेन इस चैप्टर में समझना हमें ये है, जितने भी पॉसिबल आउटकम हो सकते हैं किसी भी किसी भी इवेंट के, किसी भी ऑकरेंस के, किसी भी एक्सपेरिमेंट के, उसे हम सैंपल स्पेस कहते हैं। उसे हम क्या कहेंगे, सैंपल स्पेस। सब चीजें इसी पे डिपेंडेंट है। उसके बाद हर एक एलिमेंट जो होगा उस सैंपल स्पेस में, उसे हम कहेंगे सैंपल एलिमेंट। इस सैंपल स्पेस जो बहुत बड़ा है, जो भी पॉसिबल हो सकता है उसमें आता है, अगर उसमें से कुछ हम सबसेट निकाल लें कि देखिए हमने हेड और टेल का ले लिया, अब हेड का निकाल लिया उसमें से या टेल का निकाल लिया, तो इवेंट हो गया। ऐसा कोई भी इवेंट जो हो ही नहीं सकता उसे हम एम्प्टी सेट की संज्ञा देते हैं। श्योर इवेंट मतलब आप सैंपल स्पेस की बात करें क्योंकि सैंपल स्पेस में सारी चीजें आ जाती है। कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट या not a का मतलब क्या होता है, उसे हम ए डैश से हम उसको इंडिकेट करते हैं। सीधी सी बात है कि सैंपल स्पेस में से उस ए को हटा दीजिए तो not a हो जाता है। इवेंट ए और बी का मतलब A union B, event A and B का मतलब A intersection B, event A and not B का मतलब होता है A minus B, event A not B. Mutually exclusive event क्या होते हैं, जो ए और बी अगर ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, मतलब अगर ए हो रहा तो बी नहीं हो सकता, बी हो रहा तो ए नहीं हो सकता, तो उसका इंटरसेक्शन हमेशा एम्प्टी होगा, नल होगा। एग्जॉस्टिव और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट का मतलब होता है E one E two E N, ये ये होंगे पेयर वाइज हमेशा डिसजॉइंट होंगे, यानी किसी भी दो एलिमेंट दो ई को ले लें तो वो आपको एम्प्टी देंगे, और अगर इन सब का यूनियन करें तो आपका सैंपल स्पेस आना चाहिए। इसी को हम एग्जॉस्टिव और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट कहते हैं। probability की बात करें, जो हमने एक्सियोमेटिक्स अप्रोच लिया था, probability हमेशा जीरो और वन के बीच में लाई करती है, जीरो और वन इंक्लूसिव है। सारी probability जो डब्ल्यू आई जो एलिमेंट जो सैंपल एलिमेंट या फिर एक कह, कह सकते हैं एलिमेंट्री एलिमेंट को अगर हम जोड़ दें तो वो कुल मिला के आपका वन ही आता है। इस तरीके से probability आपका निकाला जाता है। इक्वली लाइकली आउटकम आइटम का मतलब होता है या आउटकम का मतलब होता है सारे आउटकम्स की probability आने की बिल्कुल सेम है। किसी इवेंट की probability देखेंगे तो ये जो एन ए है वो उस इवेंट की है, जितने एलिमेंट आएंगे उस सेट में, और एन एस आपके सैंपल स्पेस, जो नंबर ऑफ एलिमेंट उस सैंपल स्पेस में है एन एस वो आएगा। यदि ए और बी दो इवेंट है आपके पास तो पी ए और बी होता है P A plus P B minus P A A intersection B. इसको ऐसे लिखते हैं P A union B equal to P A plus P B minus P A intersection B. ऐसी ए और बी अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है तो ये वाला एलिमेंट जो होगा वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि P of phi is zero, तो आपका P A plus P B बचेगा केवल। कोई एक ए कोई इवेंट है तो पी not a होगा वन माइनस पी ए, यानी कि एक्स की बात कर रहे हैं तो वन माइनस एक्स not होने की हो जाएगी। तो इस तरीके से हमने कुछ और चीजें देखी और यहाँ पर आपका बहुत इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है probability समाप्त होता है। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।